पकड़ा है। पुलिस नियारोपी के खिलाफ मामला धर्जकर जाश शुरू कर दी डॉक्टर सतीश सुलेख ने बताया कि एक व्यक्ती नागरी कस्पताल में बीडी में सुल्फा भर कर पी रहा था इसके साथ ही वह पास खड़े एक दिव्यांग व्यक्ती को भी सुल्फे की बीडी पिला रहा था चिकित्सको के अनुसार उसने यह बीडी सुल्फे से भर कर साथ व्याले व्यक्ती को बेची थी चिकित्सकों की टीम ने तुरंत व्यक्ति को काबू कर लिया और नागरी कस्पताल में इस्थित पूलिस को मोके पर बुलाया नागरी कस्पताल चोकी प्रभारी स. आई नफे सिंग ने जब व्यक्ति की तलाश ली तो उसके पास से सुल्फे की एक गोली बरामत हुई चिकित्सकों के अनुसार उक्त व्यक्ति कई बार नागरी कस्पताल में देखा गया है उन्हीं शक है कि वैं यहां पर आई लोगों को सुल्फा बेचता है सीविल सर्जन डोक्टर जय भगवान जाटान ने व्यक्ति को तुरंत सीविल लाइन थाना पुलिस को सोप कर उसके खिलाफ मामला दर्ज करने की शिकायद की है सीविल लाइन थाना प्रभारी राजपान ने कहा कि आरोपी की पहचान गाव नार नोन निवासे सितेंदर की रूप में हुई है उसके खिलाफ मामला दर्ज कर जाशुर कर दी गई है सीविल सर्जन डोक्टर जय भगवान जाटान ने कहा कि चिकित्सकों को इस परकार के लोगों पर नजर रखने के लिए कहा गया है इसके अलावा नागरिक अस्पताल की सुरक्षा में तैनात करमचारियों को भी इस परकार के संदिक्द लोग मिलते ही तुरंट जिकित्सकों को सूचना देने के लिए कहा गया है आप यह वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल भी होगी है आप भी देखे यह वीडियो जोती गादन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightening A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgarana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise